गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम भाग्यम में और भाग्यम के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरिकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। और इसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग होगी आपकी, कौन सा होगा आपका मूलांक, यदि आपको नहीं पता है तो अभी एक उदाहरण देकर आपको समझाती हूँ। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 11 यानी कि 11, तो 1 और 1 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 2, तो 2 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 21 सितंबर 2023। आज की तारीख को जब हम जोड़ते हैं 2 और 1 यानी कि नंबर 3, नंबर 3 जिसके स्वामी हैं गुरु, तो क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है आज 1 से लेकर 9 मूलांक तक के जातकों पर, हम जानेंगे। लेकिन उससे पहले आप तो जानते हैं कि हमारे कल के एपिसोड में हम जिस एक मुद्दे पर बात कर रहे थे वो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, विशेष तौर पर स्टूडेंट्स के लिए और यंगस्टर्स के लिए। जिस तरीके से रील्स का जमाना है, जितनी फास्ट जो है जिंदगी गुजर रही है, ऐसे में बहुत ही कम समय जो होता है वो अपने दोस्तों के लिए या फैमिली के लिए हम निकाल पाते हैं। ऐसे में एक दूसरे से हम एक नॉलेज ले लें तो ही बड़ी बात है। कहीं ना कहीं हम किसी की फीलिंग्स को सुनना, बैठना, समझना, कहीं ना कहीं ये बहुत ही ज्यादा आज की तारीख में ना टफ चीज देखने को मिलती है। तो वो स्टूडेंट्स जो कि अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं और सुसाइड तक जैसा कदम उठा लेते हैं, तो क्या करना चाहिए, आज मैं आपको एक उपाय बताती हूँ। तो सबसे बेटर चीज है कि पेरेंट्स सही समय से यानी कि बचपन से ही बच्चों को स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में आप डालें। स्पिरिचुअल प्रैक्टिस का अर्थ बच्चे को बाबा जी बनाना नहीं है या खुद बाबा जी बनना नहीं है, बल्कि स्पिरिचुअल प्रैक्टिस का अर्थ है वास्तविकता में अपनी सोल के साथ कनेक्ट होना। आप कौन हैं, आप क्या चाहते हैं, आपको क्या होना है, जब तक आप अपने विषय में ही नहीं जान पाएंगे, दुनिया जहान की सारी बुक्स पढ़ लीजिए, सब बेकार है। तो शुरुआत करनी है खुद को जानने में। बच्चों को बचपन से ही, बहुत कम उम्र से ही आप मेडिटेशन का हिस्सा बनाइए, सत्संग का हिस्सा बनाइए। अगर कहीं मंत्र का चैंट हो रहा हो, कोई भी मंत्र हो, आपके गुरु द्वारा प्रदत्त हो या कोई प्रेयर हो, कोई भी ऐसी चीज, आप जिस भी धर्म समुदाय से हैं वहां पर प्रार्थना का जो भी कोई तरीका है, बच्चे को आप उससे कनेक्ट कीजिए। और एक और सबसे बेहतरीन उपाय वो है गायत्री मंत्र। गायत्री मंत्र की जो पावर है, जो फ्रीक्वेंसी है, वो इतनी ज्यादा है कि वैज्ञानिकों तक ने प्रूव किया है कि गायत्री मंत्र को पढ़ते वक्त जो वाइब्रेशंस उससे निकलती हैं, जो सेंसेशंस उससे होती है, कहीं ना कहीं वो इतनी ज्यादा पावरफुल होती हैं कि उसका जो असर है वो ब्रह्मांड तक दिखाई देता है। तो ऐसे में यदि बच्चे को आप गायत्री मंत्र अगर आप उसका जाप करवाते हैं प्रॉपर दीक्षा के साथ, तो क्या होगा कि गायत्री मंत्र को पढ़ने से सबसे पहले तो बच्चे का जो एक कहते हैं ना कि कंसंट्रेशन लगना स्टार्ट हो जाता है। दूसरा, जो भी वो पढ़ाई करते हैं वो उनको लंबे समय के लिए याद रहेगी। तीसरा कि वो सिर्फ उसे रटेगा नहीं, बल्कि उस पढ़ाई को समझने की समझ ऑटोमेटिकली उसको उत्पन्न होगी। हमारे योग में कहा जाता है कि जब व्यक्ति का, जब भी साधक जो है वो उच्च कोटि पे पहुंचता है तो बुद्धि जो हम कहते हैं ना, वो प्रज्ञा में तब्दील हो जाती है। प्रज्ञा जहां पर कि ऑटोमेटिकली आप हर चीज की विजडम आपके पास आ जाती है। आपको किसी विषय के बारे में बहुत अधिक जानने की आवश्यकता नहीं होती, ऑटोमेटिकली आपके भीतर वो समझ उत्पन्न हो जाती है। तो कुछ इसी प्रकार की चीजें क्या होता है कि वो गायत्री मंत्र के जाप से और साधना से बच्चों को आना आरंभ हो जाती है। इसके अलावा आप त्राटक आदि भी करवा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, बिना देर के अपने कार्यक्रम की हम आज शुरुआत करते हैं और जानते हैं आज यानी कि 21 सितंबर 2023 मूलांक एक के लिए परमात्मा हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। और हमसे कहा जा रहा है मूलांक एक के लिए अंडरस्टैंडिंग का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर पांच, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको समय और परिस्थिति के अनुसार ही अपना कोई भी व्यवहार रखना होगा। कहीं ना कहीं आपको जो है परिस्थिति के अनुरूप अपने आप को आज ढालने की जरूरत है। आपके आसपास के जो लोग हैं उनको समझने की जरूरत है। आज जो भी आप महसूस करते हैं उसको क्लियर कम्युनिकेट करने की जरूरत है। तो आपका चाहे पर्सनल रिलेशनशिप हो या आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो, जितना ज्यादा कम्युनिकेशन क्लियर होगा उतना ही आपके लिए बेहतर है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है हार्मनी का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर एक, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपका जो बेस है ना, जो आपकी ग्रोथ है वो कहाँ निर्भर कर रही है, वो कर रही है आपके हार्ट चक्रा पे। जितना ज्यादा प्रेम और करुणा से आप भरे रहेंगे उतना ही ज्यादा डिवाइन नॉलेज भी आपको प्राप्त होगी। और सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है हमारी लाइफ का सही समय पर सही निर्णय लेना, तो वो आज आपको अवश्य ही प्राप्त होगा। लेकिन कब? जब आप आज हृदय भाव में रहेंगे। जितनी ज्यादा प्योरिटी के साथ आप काम करेंगे, फिर वो आपकी प्रोफेशनल लाइफ का हो या पर्सनल लाइफ का हो, उतना ही अधिक आपको सक्सेस मिलेगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर दो, और आज का जो दिन है वो परिवर्तन का है। अब ये जो परिवर्तन है ये प्रत्यक्ष भी हो सकता है और अप्रत्यक्ष भी हो सकता है। ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड इतना ज्यादा आसान नहीं होता, कहीं ना कहीं उसकी वजह से आप भीतर ही भीतर बहुत कुछ उधेड़बुन होगी, अत्यधिक सोच विचार में आज आप रहने वाले हैं, बहुत ज्यादा उथल पुथल रहने वाली है। और परिवर्तन किस तरीके का हो सकता है? आपकी विचारधारा में परिवर्तन हो सकता है, स्थान में भी परिवर्तन हो सकता है, किसी व्यक्ति के लिए आपके जो भाव थे वो भी बदल सकते हैं। कुल मिला के एक चेंज आज आपकी लाइफ में आ रहा है और ये जो बदलाव है ये आकस्मिक बदलाव भी हो सकता है और एक लॉन्ग टर्म का चेंज भी आपके समक्ष आ सकता है। कुछ बदलाव की प्लानिंग्स भी बन सकती हैं। हो सकता है स्थान परिवर्तन का भी आप सोचें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है अबंडेंस का कार्ड है। आज का दिन बहुत अच्छा है, हर प्रकार से, सामाजिक, मानसिक, भावनात्मक, आर्थिक, हर प्रकार से आज का दिन बहुत अच्छा है। आज का दिन ऐसा लगेगा आपको कि अरे कितने दिन से इस आज के दिन की मैं तलाश कर रही थी, जहां पर सारी चीजें ऑन प्लेस आएगी, सही समय पर सही चीजें आज जो है वो होती चली जाएंगी। फुल सपोर्ट आज आपको मिलेगा। जो लोग कहीं ना कहीं आपसे भाग रहे थे, आपका सपोर्ट नहीं कर रहे थे, वो खुद आज आगे बढ़कर आपको कॉल कर सकते हैं, आगे बढ़कर आपको सपोर्ट कर सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 21 सितंबर 2023 के लिए और मूलांक पांच के लिए हमको कहा जा रहा है स्लोइंग डाउन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन बिल्कुल भी आपको हड़बड़ी नहीं करनी है, क्योंकि जो टाइम का जो पेस है वो आज बहुत स्लो है। आपकी जो एनर्जीज हैं वो बहुत शांत ऊर्जाएं आज आपकी रहने वाली हैं। ऐसे में हड़बड़ी करना अपना ही नुकसान करना है। तो बहुत आसानी से जो भी कोई आप काम करेंगे, इजी गोइंग वे में करेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा है। और जितना ज़्यादा हड़बड़ाएंगे उतना ही अपना नुकसान आप कर बैठेंगे। और साथ ही साथ आज ये भी कहा जा रहा है कि जो ये स्लो टाइम है ये एक्चुअली आपकी लर्निंग के लिए, आपको कुछ बेहतर बनाने और सिखाने के लिए है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 21 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है अबंडेंस का कार्ड है। आज का दिन बहुत अच्छा है। आज का दिन अटका हुआ जो धन है वो आपको प्राप्त हो सकता है। अटके जो कार्य थे वो आपके आगे बढ़ सकते हैं। जो लोग कहीं ना कहीं अभी तक आपको जो है इग्नोर कर रहे थे वो खुद आगे बढ़कर आपके साथ जुड़ना चाहेंगे, आपका सपोर्ट चाहेंगे और आपको लोगों का आज सपोर्ट भी प्राप्त होगा। कुल मिला के ये भी हो सकता है कि आपको अपनी पैतृक संपत्ति से भी लाभ हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमको कहा जा रहा है हीलिंग का कार्ड है। आज का दिन आपको थोड़ी सी अपने ध्यान रखने की जरूरत है। अगर मैं कहूँ सेल्फ लव का दिन है, सेल्फ हीलिंग का दिन है, तो दो राय नहीं होगी। आज थोड़ा सा आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना है, व्यर्थ की चिंता नहीं करनी है और हेल्थ कॉन्शियस आपको रहना है। साथ ही साथ आज के दिन अगर किसी भी प्रकार से आपका धन अटक रहा था या किसी प्रकार की परेशानी हो रही थी वित्तीय संबंधी मामलों में या आपके किसी कार्य को पूर्ण होने के लिए, तो वो भी आज आपका बनेगा। लेकिन एनर्जीज थोड़ी लो हैं तो हड़बड़ाना नहीं है, बल्कि अपना ध्यान रखना है।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है, कंप्लीशन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर सात, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन जो भी आपके पेंडिंग काम हैं उन्हें आप पूरा कर लीजिए। कोई भी नया कमिटमेंट आज नहीं आपको लेना है, बल्कि जो पुराने कमिटमेंट हैं, पुरानी जो चीज़ें उसे उसे आपको आज कंप्लीट करना ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके सेल्फ एस्टीम पर बात आ सकती है। तो कुल मिला के वही काम हाथ में लें, उसी के लिए हाँ करें जो कि आप पूरा कर पाने में सक्षम हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमको कहा जा रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर सात, और आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन एक बदलाव का है, आज का दिन एक बड़े चेंज का है। हो सकता है आपकी विचारधारा में परिवर्तन आए या फिर आपकी जो टीम है उसे चेंज कर दिया जाए, आपके काम करने का पैटर्न बदल जाए, आपके थॉट प्रोसेस बदल जाए। कुल मिला के जो ये चेंज है वो बेहतरी के लिए है। So whatever is going to happen is happen for good, आपके अच्छे इंटरेस्ट के लिए है। तो उस चीज़ को आपको एक्सेप्ट करना बहुत ही आज ज़रूरी है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का कल्याण हो। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
दूसरा और अंतिम दिन था।